हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with MONIKA OJHA में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार टॉपिक, जिसको जानने के बाद आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा फील होने वाला है, क्योंकि वो आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और अगर इन जनरल भी बात की जाए तो वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, क्योंकि आपको उनके बारे में पता होना चाहिए। फ्रेंड्स, मैं आपसे एक बात पूछना चाहती हूँ कि 24 घंटे में एक नहीं कईयों बार आप अपने घर में जिन जिन चीज़ों को देखते हैं, अपने सामने देखते हैं, क्या आप उन्हीं सभी चीज़ों के नाम जानते हैं? एग्जाम्पल फॉर मथानी को English में क्या कहते हैं, तश्तरी को English में क्या कहते हैं और गिलास को English में क्या कहते हैं? क्या इनमें से कोई भी वर्ड आपको पता है कि इन्हें English में क्या कहते हैं? नहीं जानते ना आप? तो बस यही मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि ये इन जनरल चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए। 100% आपको इनके बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि आप इन्हें डेली दिन में कई बार इन सभी चीज़ों को आप यूज़ करते हैं। तो जिन चीज़ों को हम यूज़ करते हैं उनके बारे में तो हमें पूरी नॉलेज होनी ही चाहिए कि उन्हें हिंदी में क्या कहते हैं, उनका कन्वर्ट English में हम उन्हें क्या कहते हैं। तो चलिए आइए जानते हैं कि इन सभी चीज़ों को और इसी तरह की और भी बहुत सारी चीज़ें आज मैं आपको बताने वाली हूँ जिनके बारे में आपको नहीं पता है। फर्स्ट है हमारा तश्तरी या फिर प्लेट जिसमें हम खाना खाते हैं। तो दोस्तों उसे हम English में कहते हैं सॉसर, ठीक है। जिस प्लेट में हम आप सभी खाना खाते हैं उसे English में कहते हैं सॉसर। नेक्स्ट है हमारा ग्लास। तो दोस्तों जिस ग्लास में हम पानी पीते हैं, क्या आप जानते हैं कि उसे हम English में क्या कहते हैं? अगर जानते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, और अगर नहीं जानते हैं तो मैं आपको बताती हूँ, जिस ग्लास में हम पानी पीते हैं उसे हम टम्बलर कहते हैं, ठीक है। थर्ड है हमारा करछुली, यानी कि जिससे हम कढ़ाई में सब्ज़ी चलाते हैं ना, उसे कहते हैं लेडल, यानी कि करछुली को लेडल कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा चकला, जिस पे रोटी बेली जाती है उसे चकला कहते हैं, और उसको English में क्या कहते हैं, उसको English में कहते हैं पेस्ट्री बोर्ड, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा चलनी, जिससे कि आटा चाला जाता है, उसे हम English में कहते हैं सीव, ठीक है। क्लियर है दोस्तों। अगला आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा चूल्हा। चूल्हे को English में कहते हैं स्टोव, ठीक है। सेवेंथ है हमारा मथानी। तो दोस्तों मथानी को English में चर्नर कहते हैं, ठीक है। अगला है हमारा बोरा।
ठीक है? तो बोरा को English में कहते हैं सैक, ठीक है? नेक्स्ट है हमारा सुराही, जिसमें कि पानी भरा जाता है, उसे हम फ्लैगन कहते हैं, ठीक है? क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट है हमारा ढकना, यानी कि जिसमें कढ़ाई में जैसे सब्ज़ी है तो उसके ऊपर से एक प्लेट ढकी जाती है तो उसे हम कहते हैं लिड लिड लगाना, ठीक है? अगला है हमारा कढ़ाई तो दोस्तों कढ़ाई को English में कहते हैं पैन, ठीक है? अगला है हमारा तराजू तो दोस्तों तराजू को हम English में कहते हैं बैलेंस बैलेंस करना, ठीक है? नेक्स्ट है हमारा अलमारी तो दोस्तों अलमारी जो होती है उसे हम English में कहते हैं अलमीरा, ठीक है? नेक्स्ट है हमारा कंघा, यानी कि जिससे हम बाल झाड़ते हैं, जिस कंघी से, उससे हम English में कहते हैं कॉम्ब, ठीक है? फिफ्टींथ है हमारा कीप, जो कीप होती है दोस्तों उसे हम English में कहते हैं फनल, ठीक है? सिक्सटीन्थ है हमारा कंबल, तो दोस्तों कंबल को हम English में कहते हैं, जिसे हम ठंडी में ओढ़ते हैं, उसे हम English में कहते हैं ब्लैंकेट, ठीक है? नेक्स्ट है हमारा झाड़ू, जो लगाई जाती है कमरों में, किचन में, हर जगह, तो झाड़ू को हम English में कहते हैं ब्रूम स्टिक, ठीक है? नेक्स्ट है हमारा तंदूर, जिसमें तंदूरी रोटी बनती है ना, उसे हम कहते हैं ओवन, ठीक है? नेक्स्ट है हमारा बर्तन, यानी कि जो स्टील के बर्तन होते हैं, सभी बर्तनों को हम क्या कहते हैं? तो दोस्तों उन बर्तन को कहते हैं यूटेंसिल्स, ठीक है? नेक्स्ट है हमारा बच्चों की गाड़ी, जो छोटे बच्चे गाड़ी चढ़ाते हैं ना, लकड़ी की जो होती है, उससे हम English में कहते हैं पैरम्बुलेटर, ठीक है? ट्वेंटी वन है हमारा ओखली, तो दोस्तों ओखली को हम English में कहते हैं मोटर, ठीक है? ट्वेंटी टू है हमारा मसनद। दोस्तों मसनद क्या होता है? मसनद होता है जो अमीरों के बैठने की गद्दी होती है, उसे हम English में कहते हैं बोल्स्टर, ठीक है? नेक्स्ट है हमारा जाला, जो दीवारों के किनारे जाला लग जाता है ना, उसे हम English में कहते हैं कोबवेब, ठीक है? नेक्स्ट है हमारा रजाई, जिसे कि हम ठंडियों में ओढ़ते हैं, तो रजाई को हम English में कहते हैं क्विल्ट, ठीक है? नेक्स्ट और आज का लास्ट है हमारा अंगुश्ताना। तो दोस्तों अंगुश्ताना क्या होता है? ये एक लोहे या पीतल की बनी हुई टोपी होती है जो सिलाई के समय रगड़ से बचने के लिए उंगली में पहनी जाती है, या फिर इसे तीरंदाजी में भी उंगली में पहना जाता है, तो उसे English में कहते हैं थिम्बल, ठीक है? तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और मेरी आज की वीडियो आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ गाइस जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मेरी आने वाली इसी तरह की इंटरेस्टिंग और मज़ेदार इम्पॉर्टेंट वीडियोस आपको हमेशा मिलती रहें। और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।